हलो फ्रेंट्स वेलकम तो माई चैनल आज अपन फ्रेंट्स देखने वाले हैं पूर्णांग क्या होता है इंटीजर इसकी डेफिनेशन क्या होगी और इसके बारे हम जानेंगे कैसे सॉल्व करते हैं फ्रेंट्स इससे पहले देख लो फ्रेंट्स हमने क्या-क्या कवर कर तो फ्रेंट्स के पूर्णांग कई सॉल्व करते हैं फूर्णांग क्या होता है इसकों इंगलीस में बोलते हैं इंटीजर फ्रेंट्स आप्वनांग जैसे हम posk's क्लास में देखना तो हमको धनात्म संक्यागव की बारे में ही पटना परता था नेचरल नंबर के बारे में ही हम पढ़ते थे फ्रेंट्स लेकिन अगर देखा जाए तो देख अपन जीरो से उपर की संख्या के बारे में ही पढ़ते थे फ्रेंट्स है हमारा जीरो है हमने प्लस वर्न टो थ्री फोर इसके बारे में इधर की संख्या के बारे में फिट तक पढ़ा है लेकिन इंटीजर चल्लू होते हैं सिक्स क्लास में आपको माइनस की संक्याय भी पड़नी पड़ती रीनात्मक सेथ की-साइड रीनात्मक संक्या भी पड़नी पड़नी पड़ती यह अब है ने खिदर हां अंक में पढ़ने को मिलता है प्रेंट्स आपन इसको देखते हैं कैसे सॉल्व किया जाता है प्रेंट्स पहले क्या होता था फ्रेंट्स कि हम छोटे अंक में से बड़े अंक को माइनस नहीं कर सकते थे जैसे टू माइनस फाइब दिया है था हम इसको सॉल्व नहीं कर सकते थ क्रिप्त तक क्लास में लेकिन इसा नहीं होता है फ्रेंट्स जैसे हम यहां पर टू पर है अभी देखोड़ प्लस का तू मतलब यहां पर हैं यहां से हमें पांच कदम पीछे जाना है तो हम कैसे जाएंगे इधर की साइड रिनात्मक साइड जाएंगे 1 2 3 4 5 तो हमारा अंसर क्या जाएगा फ्रेंट्स माइनस 3 लेकिन अगर बड़ा अपने पास बड़ी संक्या है तो उसका सॉल्यूशन इसे नहीं कर सकते इसके लिए एक तरीका बनायागा है फ्रेंट्स कुछ रूल से हैं उसके अकॉर्डिंग इसको सॉल्व करते हैं फ्रेंट्स जिसे दो धनात्मक संक्या है अगर प्लस होती है तो वहाँ पर जोड़ोगा एक रिनात्मक एक धनात्मक संक्या होगी वहाँ पर घटा होगा एक धनात्मक और दूसरी रिनात्मक संक्या वहाँ पर भी घटा होगा और अगर दोनों रिनात्मक संक्या है तो वहाँ पर जोड़ोगा यह तो हुई फ्रेंट्स जोड़ घटाओ की बात लेकिन फ्रेंट्स इसमें साइन की बड़ी मिश्टेक आती चिन माइनस का आएगा या प्लेस का बच्चों की ये बहुत confusion रहता है तो बताता हूं friends जो भी answer होगा वह बड़ी संख्या वाला चिन होगा मतलब बड़ी संख्या वाला साइन होगा अगर बड़ी संख्या रीन की है तो रीन का चिन आएगा धन का चिन आएगा friends जैसे अब देख सकते हो simple सा ट्री के friends जैसे मेरे को अभी solo करना है 5-5 plus 20 अब देखो friends यहां पर एक रीनात्मक संख्या एक धनात्मक संख्या तो यह देखो रीनात्मक संख्या प्लस धनात्मक संख्या तो इनके बीच में क्या होगा फ्रेंट्स घटा होगा पेला तो अपने दिमाग में आना चाहिए कि यहां पर क्या होगा घटाओ तो बीस में से पांच को घटाएंगे तो कितना बचेगा 15 अब इसमें साइन का प्लस होगा कर सकते हैं कि चो वही चीन हमारे अंसर में भी होगा तो यह answer में क्या आएगा 15 ऐसे यह solve कर सकते जैसे यहाँ पर minus 4 और minus 15 है अब देखो दो रिणात्मक संख्याओं क्या होता फ्रेंड्स जोड तो उसके लिए हमको इनको 8 करना पड़ेगा तो यह क्या हो जाएगा जोड किया तो 19 आए और बड़ी संख्या कही कि यह minus की ऐसे ही कोई सा भी question solve कर सकते हो friends और अगर इतना याद नहीं रखना है तो simple सा यह याद रखना कि plus plus और minus minus वाली sign रहे वहाँ पर जोड होता है और minus plus या plus minus वाली opposite sign रहे वहाँ पर गटा होता है friends यह हमेशा याद रखना यह golden rules है अपने पूर्णांक को solve करने के friends आप इसका screenshot आसानी से ले सकते हो और अपने भाई बेनों को बता सकते हो चोटे भाई बेनों को सीखा भी सकते हो friends और आप भी सीख सकते हो यह काफी helpful रहेगा आपके लिए और आप प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को I hope आपको कुछ नहीं से को मिले मिला इस वीडियो से और friends इसके बाद में बोड मास रूल भी पढ़ाने वाला हूं तो आप प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि आपको इससा बेसिक से सिखने को मिले मैं सारी में से को सॉल्व करोंगा friends तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब मैं चैनल एंड थैंक्स for watching